जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का Ajay sir ji YouTube channel पर। आज के वीडियो में हम लोग शिक्षा जगत से जुड़ी हुई समस्त खबरों को देखेंगे। तो सर्वप्रथम शुरुआत है, शिक्षकों की कमी से पढ़ाई पर संकट, छात्र संख्या भी कम हुई। यह मामला टीजीटी पीजीटी भर्ती को लेकर के है कि उत्तर प्रदेश में टीजीटी पीजीटी के काफी ज्यादा संख्या में पद खाली है और अभी पुरानी जो भर्ती है दो हज़ार बाईस का विज्ञापन टीजीटी पीजीटी का जो निकला था उसका अभी परीक्षा भी नहीं हुआ है और अभी नए पद भी काफी संख्या में देखने को मिल रहे हैं, जिसके कारण पठन पाठन बाधित हो रहा है और रिजल्ट भी यूपी बोर्ड का खराब जा रहा है। इसमें बताया जा रहा है कि जो टीजीटी के हैं वो बीस हजार नौ सौ निन्यानवे पद खाली हैं और पीजीटी के बारे में बताया जा रहा है कि चार हजार सात सौ तीन पद खाली है। तो इस इसमें देखिए पूरा दिया गया है कि प्रदेश के वित्त पोषित स्कूलों में शिक्षकों की कमी का असर बच्चों की पढ़ाई पर पड़ रहा है। यूपी बोर्ड के दसवीं और बारहवीं के रिजल्ट में गिरावट आई है। कई वर्षों से इन स्कूलों के बच्चे टॉपर सूची में आ, मतलब कई वर्षों से इन स्कूलों के बच्चे टॉपर सूची में आए हैं। यही वजह है कि स्कूलों में छात्रों की संख्या आधी से भी कम रह गई है। मतलब पहले टॉपर संख्या में आते थे, ज्यादा से ज्यादा लोग टॉप करते थे, लेकिन बाद में जब शिक्षकों की कमी हुई तो उसमें गिरावट आ गई। जैसे मांगा गया कि माध्यमिक शिक्षा निदेशालय ने शिक्षकों के रिक्त पदों की सूचना शासन को भेजी है। हिंदी, अंग्रेजी से लेकर गणित, साइंस समेत दूसरे विषयों के विषय विशेषज्ञ शिक्षकों की भारी कमी है। इसके बाद देखिए, दो बड़ी परीक्षाएं आयोग के लिए बन गई चुनौती। पीसीएस प्री के साथ आरओ एआरओ प्रारंभिक परीक्षा भी टलने के आसार। परीक्षा केंद्रों की अनुपलब्धता के कारण उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग यूपीपीएससी सत्ताईस अक्टूबर को प्रस्तावित पीसीएस प्रारंभिक परीक्षा दो हज़ार चौबीस को टालने की तैयारी में है। यह परीक्षा अब सात एवं आठ दिसंबर को कराने की तैयारी है, जिस पर इसी हफ्ते कोई निर्णय लिया जा सकता है। अर्थात यह परीक्षा कब होगी? दिसंबर में होगी। पीसीएस प्रारंभिक परीक्षा टलने टलती है तो उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के सामने एक नई चुनौती होगी। आयोग के कैलेंडर में बाईस दिसंबर को समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी प्रारंभिक परीक्षा दो हज़ार तेईस प्रस्तावित है, जिसके लिए दस लाख छिहत्तर हजार चार अभ्यर्थी पंजीकृत हैं। वहीं पीसीएस प्रारंभिक परीक्षा दो हज़ार चौबीस के लिए पांच लाख छिहत्तर हजार एक सौ चौवन अभ्यर्थियों ने आवेदन किए हैं। ऐसे में दोनों परीक्षाएं अगर दिसंबर में प्रस्तावित हो जाती हैं तो चौदह दिनों के अंतर में आयोग के लिए इन प्रमुख परीक्षाओं का आयोजन बड़ी चुनौती होगा। आयोग ने आर ओ ए आर ओ की प्रारंभिक परीक्षा योजना में भी बदलाव किया है।
ऐसे में यह परीक्षा भी कम से कम दो दिन में पूरी कराई जा सकेगी। इसके अलावा अभ्यर्थी दोनों ही परीक्षाओं की तैयारियां अलग अलग करते हैं। ज्यादातर अभ्यर्थी ऐसे हैं जिन्होंने पी सी एस के साथ आर ओ आर ओ परीक्षा के लिए भी आवेदन किए हैं। अगर चौदह दिनों के अंतर में दोनों परीक्षाएं कराई जाती हैं तो इससे अभ्यर्थियों की परीक्षा संबंधी तैयारियों पर भी असर पड़ेगा। और एक और अपडेट है कि शिक्षा सेवा चयन आयोग में छात्रों का प्रदर्शन आज आज शिक्षा सेवा चयन आयोग में छात्र प्रदर्शन करेंगे। कारण क्या है, देखिए, प्रदेश के अशासकीय महाविद्यालय में ढाई साल से लंबित असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती और अशासकीय माध्यमिक विद्यालय में टीजीटी पीजीटी भर्ती परीक्षा शीघ्र कराए जाने की मांग को लेकर सोमवार को उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग में शांतिपूर्ण प्रदर्शन किया जाएगा। यह निर्णय रविवार को प्रतियोगी छात्र प्रतिनिधिमंडल और युवा मंच की संयुक्त बैठक में लिया गया है। बैठक में शीतला प्रसाद ओझा, अनिल सिंह आज मौजूद हैं। और देखिए, दो दिन परीक्षा कराने का विरोध। एक तरह आयोग केंद्रों की अनुरूपता के कारण प्रदेश की सबसे बड़ी प्रतिष्ठित परीक्षा पी सी एस दो दिन कराने की तैयारी है, वहीं अभ्यर्थी लगातार इसका विरोध कर रहे हैं। अभ्यर्थियों का कहना है कि परीक्षा प्रारंभिक परीक्षा में वस्तुनिष्ठ प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं और प्रत्येक सही सवाल पर उनके लिए निर्धारित पूरे अंक मिलते हैं। अलग अलग दिनों में पेपरों में अलग अलग सवाल भी पूछे जाएंगे और प्रश्न पत्रों के स्तर में भी अंतर होगा। ऐसे में परीक्षा देने वाले अभ्यर्थियों का एक समान मूल्यांकन कैसे किया जा सकेगा? आखिर ऐसा कौन सा फार्मूला है जिसके माध्यम से आयोग सभी अभ्यर्थियों का एक समान मूल्यांकन कर सकता है? सिविल सर्विसेज की मुफ्त सिविल सर्विसेज की मुक्त विश्वविद्यालय कराएगा तैयारी। विश्वविद्यालय छह माह का सर्टिफिकेट कोर्स शुरू कर शुरू करेगा। उत्तर प्रदेश राजर्षि टंडन मुक्त विश्वविद्यालय अब प्रतियोगी छात्र छात्राओं को सिविल सर्विसेज की तैयारी कराएगा। मुक्त विश्वविद्यालय संघ, लोक सेवा आयोग और उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की ओर से आयोजित की जाने वाली भर्ती परीक्षाओं की तैयारी के लिए छह माह का सर्टिफिकेट कोर्स शुरू करेगा। विश्वविद्यालय प्रशासन ने इसके लिए तैयारी शुरू कर दी है। इससे यू पी एस सी और यूपीपीएससी की ओर से आयोजित होने वाली सिविल सेवा भर्ती परीक्षा की तैयारी कर रहे अभ्यर्थियों की राह आसान होगी। सिविल परीक्षा के समसामयिक घटना चक्र समेत अन्य टॉपिक को मुक्त विश्वविद्यालय अपडेट कर रहा है। कुलपति प्रोफेसर सत्यकाम ने कहा कि सिविल सेवा परीक्षा की तैयारी का विचार चल रहा है। पी सी एस भर्ती परीक्षा में जुड़े विषयों में सर्टिफिकेट पाठ्यक्रम शुरू किया जाए ताकि विद्यार्थियों को तैयारी करने में आसानी रहे। करंट से जुड़े प्रश्नों को अपडेट कर अध्ययन सामग्री में उपलब्ध कराई जाए। आर ओ ए आर ओ प्रारंभिक परीक्षा टलने के बड़े आसार, दिसंबर में संभव। एक ही महीने में दो बड़ी परीक्षाएं आयोग की मुश्किलें बढ़ाएंगी। तो कुल मिला जुला करके यही दो खबरें आप लोगों के सामने आज प्रस्तुत है। बाकी और कोई अपडेट होगा मिलेंगे। धन्यवाद।